Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सुबह सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर विंग और वांगजी आराम से सो रहे होते हैं और धीरे धीरे विंग की जो है आंखें खुलती हैं और विंग जिस पे बिल्कुल भी उठा नहीं जा रहा था वो मुश्किल से बैठता है और और बोलता है ओ my God मेरी बैक। और फिर वो वांगजी की तरफ देखता है तो वांगजी को बोलता है एक नंबर का बीस्ट है ये। और वांगजी जो कि प्यार से सो रहा था, अब विंग जो है वो उठने की कोशिश करता है काफ़ी ज़्यादा, पर उससे जो है उठा नहीं जाता क्योंकि उसकी बैक में काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा था। अब इसी बीच वांगजी की आंखें खुलती हैं और जब वो देखता है विंग को कि विंग उठना चाहता है और बेचारा उठ नहीं पा रहा है, तो वांगजी जो है वो विंग की हेल्प करता है, उसे उठा करके ले जाता है और विंग को बाथ टब में बिठा देता है और वो उसकी बॉडी क्लीन करने में हेल्प कर रहा होता है। और विंग बोलता है ये मैं खुद से कर सकता हूँ। तो वांगजी बोलता है ये सारा रायता मैंने फैलाया, मैं ही साफ़ कर देता हूँ, मैं ही समेट देता हूँ। तो विंग बोलता है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तुम जाओ यहाँ से। तो वांगजी बोलता है नहीं मैं नहीं जाऊँगा। तो विंग बोलता है ठीक है मत जाओ और हेल्प करो मेरी। फिर वो खुद से वांगजी को बोलता है कि यहाँ से साफ़ करो, वहाँ से साफ़ करो, यहाँ से करो, वहाँ से करो। ऐसे ही वो दोनों मस्ती करते हैं और फिर खाना खाने के लिए नीचे चले जाते हैं शावर लेने के बाद। और नीचे जाने के बाद जो है वो आमने सामने बैठे रहते हैं और युआन जो है वो भी बैठा रहता है और काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड सी सिचुएशन हुई रहती है वहाँ पे, क्योंकि युआन ने जो है रात भर में आवाज़ें जो जो हुई थी वो सुनी हुई थी और विंग अपनी नज़रें उठा नहीं पा रहा था इस वजह से। और युआन जो है वो विंग को बोलता है ब्रदर आप क्यों ना दूसरे वाला रूम यूज़ करें। तो विंग बोलता है नहीं मैं नहीं करूँगा, तुम्हें पता है ना वो रूम किस लिए है। तो युआन बोलता है पर आप भी तो वही सब करते हैं ना। तो विंग बोलता है नहीं मैं नहीं करूँगा। तो जो युआन है वो बोलता है फिर आप मॉम डैड का रूम यूज़ कर लीजिए। तो विंग बोलता है नहीं युआन मैं अपने ही रूम में रहने वाला हूँ। तो युआन बोलता है ठीक है जैसी आपकी मर्ज़ी। तो शायद से मुझे लगता है कि मुझे रूम चेंज कर लेना चाहिए। तो विंग बोलता है नहीं तुम भी बाद में ही करोगे जब तुम्हारा कोई पार्टनर आ जाएगा। तो युआन बोलता है ब्रदर आप तो बहुत ज़िद्दी हैं। तो विंग बोलता है अब चुपचाप करके खाना खाओ। तो युआन जो है वो खाना खाने लगता है और उनकी तरफ देख करके स्माइल कर रहा होता है। और फिर थोड़ी देर बाद बोलता है वैसे रात में हुआ क्या था। तो विंग जो है वो ज़ोर ज़ोर से खांसने लगता है और वांग जी हंसने लगता है और फिर एक गिलास पानी का उठा करके विंग की तरफ कर देता है और विंग पीता है और बोलता है तुम्हें इससे क्या मतलब, तुम खाओ और अपना जाओ यहाँ से। तो युआन बोलता है ठीक है मैं जा रहा हूँ, पर आपको तो पता ही है ना वांगजी ब्रदर मुझ मे, मेरे साथ जाया करते हैं। तो विंग बोलता है हाँ जाओ तुम दोनों जाओ, तुम भाड़ में जाओ। और ये बोल करके जो विंग है वो उठ जाता है और ऊपर चला जाता है अपने रूम में। अब थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांगची और युआन तो अपनी यूनिवर्सिटी चले गए होते हैं और दूसरी तरफ विंग जो है वो भी अपने रेस्टोरेंट में चला गया होता है और एक टेबल पे अपने हाथ को रख करके अपने सर पे बार बार टैप कर रहा होता है। फिर उसके पास थोड़ी देर बाद वेनिंग आता है और वेनिंग आकर के बोलता है विंग क्या हुआ? तो विंग बोलता है कुछ नहीं। तो वेनिंग बोलता है कुछ तो हुआ है, आप आज कुछ अजीब सा बिहेव कर रहे हैं। तो we, wing बोलता है कुछ नहीं। तो वेनिंग बोलता है शायद आप रात में अच्छे से नहीं सोए। तो विंग बोलता है तुम्हें कैसे पता? तो वेनिंग बोलता है आपकी आंखें भी सूजी हुई हैं, नीचे डार्क सर्कल आ गए हैं और आप थोड़े थोड़े थके हुए से लग रहे हैं। तो विंग बोलता है हाँ शायद मुझे अच्छे से नींद नहीं आई। तो वेनिंग बोलता है क्या हुआ? तो विंग बोलता है कुछ नहीं। तो वेनिंग बोलता है आपको किसी चीज़ की टेंशन है क्या? तो विंग बोलता है नहीं। तो विंग बोलता है वेनिंग एक बात बताओ। तो वेनिंग बोलता है क्या बोलो? तो उसी टाइम वहाँ पे शुयांग आ जाता है और शुयांग बोलता है हाँ हाँ मुझे भी सुननी है, जल्दी से बोलो। तो विंग बोलता है हाँ तुम्हें तो आना ज़रूर होता है, बीच में टांग अड़ानी तुम्हारी तो ज़रूरी ही होती है। तो शुयांग बोलता है विंग अब तुम हर बात वेनिंग को बताओगे और मुझे नहीं बताओगे। तो विंग बोलता है हाँ वैसे भी जितने बंदे सुनेंगे मेरी बात को उतना अच्छा है, तो अब ध्यान से सुनो। तो शुयांग और वेनिंग जो है हाँ में गर्दन हिलाते हैं और जो विंग है वो बोलना स्टार्ट करता है। विंग बोलता है सुनो, मेरा एक दोस्त है, वो अपने घर पे एक लड़के के साथ रहता है और वो लड़का कुछ टाइम के लिए ही मेरे दोस्त के साथ रहेगा और मेरा दोस्त जो है ना वो उसे थोड़ा थोड़ा लाइक करने लगा है। उसे भी नहीं पता कि वो उसे लाइक करता है या नहीं करता, पर जब भी वो उसके पास होता है तो उसे अच्छा लगता है। उसकी जो दिल की धड़कनें हैं वो तेज़ हो जाती है और उसके पेट में बटरफ्लाइज उड़ने लगती हैं। और वो जो लड़का है वो काफ़ी ज़्यादा कम बोलता है, पर जो मेरे दोस्त के साथ है काफ़ी अच्छे से बात करता है। और वो दोनों एक दूसरे के लिए क्या फ़ील करते हैं उन दोनों को नहीं पता, खासकर उस लड़के का। वो लड़का मेरे दोस्त के लिए क्या फ़ील करता है वो उसे नहीं पता और मेरे दोस्त को भी नहीं पता। उन्होंने अभी तक एक दूसरे को अपनी फीलिंग्स नहीं बताई हैं और इन सब चीज़ों के ना होते हुए भी उन दोनों के बीच में जो है फ़िज़िकल कांटेक्ट हो जाता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो जाते हैं और फिर भी उन दोनों ने एक दूसरे को अपनी फीलिंग्स नहीं बताई होती। और अब मेरे दोस्त को जो है समझ में नहीं आ रहा है कि अब क्या करें, क्योंकि वो भी अभी अपनी फीलिंग्स को लेकर श्योर नहीं है, तो अभी वो क्या करें। तो वेनिंग बोलता है मुझे नहीं पता, और आपका ये कौन सा दोस्त है? शुयांग बोलता है हाँ हाँ ये तुम्हारा कौन सा दोस्त है विंग, हमें तो कभी नहीं बताया किसी दूसरे दोस्त के बारे में। तो विंग बोलता है ये दूर का फ्रेंड है कोई। वेनिंग बोलता है पर हम तो आपके सभी फ्रेंड्स को जानते हैं और जहाँ तक हमें पता है अभी तक तो आपने कोई दूर का फ्रेंड नहीं बनाया। तो विंग बोलता है हाँ वो अभी मेरा ऑनलाइन फ्रेंड है ना, हम ऑनलाइन मिले थे। तो शुयांग बोलता है विंग तुम तो आजकल हमसे बहुत ज़्यादा बातें छुपाने लगे हो, तुमने हमें बताया भी नहीं कि तुम्हारा कोई ऑनलाइन फ्रेंड है और वो भी बहुत दूर का।
और आज तुम हमें बता रहे हो। तो विंग बोलता है हाँ वो मैंने बताया नहीं, आजकल हम काफ़ी ज़्यादा कम बातें करते हैं ना। तो शुयांग बोलता है विंग सच सच बताओ, ये कोई ड्रामे का सीन थोड़ी ना है, ये तो हर बार ड्रामे में होता है ना कि जो जिस बंदे के साथ जो भी कुछ हो रहा होता है वो अपने किसी फ्रेंड से पूछता है अपनी फ्रेंड का नाम बता करके कि उसके साथ ये सब हो रहा है। ये तो हर बार किसी न किसी ड्रामे में दिखाया जाता है ना। तो विंग बोलता है अरे नहीं ये सच है। तो वेनिंग बोलता है हाँ विंग तुम हमें पागल बना रहे हो। तो विंग बोलता है नहीं ना, मैं तुम्हें कैसे बोलूँ। तो शैंग बोलता है विंग हमें तुम सच नहीं बताओगे? तो विंग बोलता है हाँ ये सब मेरे ही साथ हो रहा है, अब तुम खुश हो? तो शुयांग बोलता है अच्छा कौन है तुम्हारा वो दोस्त? तो वेनिंग बोलता है विंग क्या वो वांगजी है? तो विंग बोलता है हाँ। तो विंग बोलता वेनिंग बोलता है मैं तो समझ ही गया था, जैसे रात में वांगजी तुम्हें उठा करके लेके गया था, कार में बिठाया था, मैं तो उसी चीज़ से समझ गया था कि, कि वांगजी जो है वो किसी को टच करना तो दूर की बात, किसी से बात करना भी पसंद नहीं करता, और तुम्हें तो कल रात को वो गोद में उठा कर लेकर गया था, मुझे तो तभी शक हो गया था। तो विंग बोलता है वेनिंग अब बस भी करो ना, अब मुझे बताओ भी मैं क्या करूँ। शुयांग बोलता है तो विंग हमें सच सच बताओ कि तुम उसके लिए क्या फ़ील करते हो। तो विंग बोलता है मैं उसके लिए बहुत अलग फ़ील करता हूँ, ऐसा फ़ील मुझे किसी के लिए भी नहीं होता है। जब वो मेरे पास आता है तो मेरी धड़कनें जो हैं बढ़ जाती हैं और ऐसा मन करता है कि उसकी तरफ देखता रहूँ। तो जो वेनिंग है वो बोलता है विंग तुम उसे लाइक करने लगे हो। तो विंग बोलता है क्या? तो वेनिंग बोलता है हाँ विंग अपनी फीलिंग्स को एक्सेप्ट करो, तुम उसे लाइक करने लगे हो। तो विंग बोलता है पर वेनिंग मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो वेनिंग बोलता है कुछ भी समझने की ज़रूरत नहीं है, जो तुम्हारा दिल कहे वही तुम करो। तो विंग बोलता है ठीक है मैं वही करूँगा, पर मैं मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं वांगजी से कैसे पूछूँ ये सब। तो वेनिंग बोलता है तुम्हें उसे कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है, अगर उसे बताना होगा तो वो खुद ही बता देगा। तो शुयांग बोलता है एक मिनट एक मिनट, तुम किसकी बात कर रही हो, कौन है ये वांगजी? तो वेनिंग कहता है शुयांग तुम नहीं जानते वांगजी को। तो शुयांग बोलता है क्या हुआ अगर मैं नहीं जानता तो अब जान लूँगा ना, मुझे भी जानना है कौन है ये वांगजी जो विंग को हमसे चुरा के ले गया। तो वो जो वेनिंग है वो बोलता है वांगजी कल रात को आया था, तुमने देखा नहीं? तो शुयांग बोलता है कौन वांगजी? तो वेनिंग बोलता है हाँ तुम तो काफ़ी ज़्यादा ड्रंक थे, इतने ड्रंक थे कि तुम तो बेहोश ही हो गए थे, तुम्हें कैसे याद होगा? तो शुयांग बोलता है मुझे जानना है वांगजी कौन है, मुझे अभी जानना है, क्या वो हमारे रेस्टोरेंट में पहले भी आया है? तो वेनिंग कहता है हाँ वो पहले भी आया है। तो शुयांग पूछता है कब आया है? तो वेनिंग बोलता है अरे वही जो मंडे और फ्राइडे को आता रहता है अक्सर किसी डेट को लेकर अपनी। तो शुयांग बोलता है हाँ शायद मैं उसे जानता हूँ, वो जो कि काफ़ी ज़्यादा हैंडसम टोल है, है ना, वही तो। तो वैनिंग बोलता है हाँ वो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम है। तो शुयांग बोलता है विंग को, विंग क्या तुम उसे पसंद करते हो? तो विंग बोलता है अरे तुम मेरे पीछे क्यों पड़ रहे हो, मुझे नहीं पता मैं उसे पसंद करता हूँ या नहीं। तो वैनिंग बोलता है विंग तुम कंफ्यूज क्यों हो रहे हो, तुम उसे पसंद करते हो या नहीं ये तुम अपने दिल पर छोड़ दो, जो भी होता है उसे होने दो, तुम किसी चीज़ को अपने कंट्रोल में मत करो, ठीक है, जो तुम्हारे साथ होता है उसे होने दो, बात की बाद में देखी जाएगी, अभी क्यों टेंशन ले रहे हो? तो विंग बोलता है हाँ तुम सही कह रहे हो, मुझे ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए उन सब चीज़ों के बारे में। तो वैनिंग बोलता है हाँ और अब तुम ना एक काम करो, अंदर जाकर सो जाओ, ठीक है, हम पूरा सब देख लेंगे यहाँ पर। तो विंग बोलता है नहीं नहीं मैं ऐसे कैसे कर सकता हूँ। तो वैनिंग बोलता है तुम थक गए हो विंग। तो विंग बोलता है अरे मैं नहीं थका हूँ। तो वैनिंग बोलता है विंग अभी तुमने हमें बताया कि तुम्हारे साथ रात में क्या हुआ है, तो तुम जाकर सो जाओ ना, अभी वैसे भी रात में तुम सोए नहीं हो। तो विंग बोलता है हे तुम ऐसा मत बोलो ना, मुझे शेम फील होता है। तो शुयांग बोलता है हाँ करते हुए तो तुम्हें नहीं शेम फील हुआ। तो विंग बोलता है शुयांग अब तुम भी मुझे टीज़ करने लगे। तो वैनिंग बोलता है विंग तुम आराम कर लो ना जाकर। तो विंग बोलता है अच्छा ठीक है ठीक है मैं जा रहा हूँ, तुम दोनों तो मेरे पीछे ही पड़ गए। तो शुयांग जो है वो विंग के पीछे जाता जाता बोलता है विंग वैसे मुझे बताओ तो तुम्हें कैसा फील हुआ उस टाइम? तो विंग बोलता है अरे चुप ही करो आप, और अपने कान बंद करके ऐसे भागने लगता है, दौड़ने लगता है वहाँ अंदर की तरफ। तो शुयांग बोलता है अरे मुझे नहीं बताओगे विंग, और ऐसे छेड़ता हुआ उसे जाता है आगे, और विंग अपने कान बंद करके आगे आगे भाग रहा होता है और शुयांग उसके पीछे पीछे। और वैनिंग बोलता है शुयांग विंग को परेशान मत करो, वो पहले ही बहुत परेशान है। तो शुयांग बोलता है हाँ वो सब मैं देख लूँगा, तुम अपना देखो। तो वैनिंग बोलता है हाँ दोनों के दोनों पागल हैं। तो वैनिंग जो होता है वो अपनी सीट पे नीचे बैठ जाता है और फिर बोलता है क्या वो सच है, मैं तो अच्छा ही हुआ मैंने विंग को अपनी फीलिंग्स नहीं बताई, क्योंकि अगर मैंने विंग को बता दिया होता उस दिन तो विंग तो मुझे रिजेक्ट ही कर देता और मैं तो उसका दोस्त भी नहीं रहता फिर। तो वैनिंग बोलता है अच्छा हुआ मैंने विंग को नहीं बताया कि मैं उसे लाइक करता हूँ, वरना तो आज मैं यहाँ नहीं होता। विंग मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ, हमेशा अपनी लाइफ में खुश रहना। और ये बोल करके वो अपने काम में लग जाता है। और दूसरी तरफ शुयांग दरवाजे के बाहर खड़ा होता है और सोच रहा होता है विंग आखिरकार तुम्हें भी तुम्हारे लिए कोई मिल ही गया जो कि तुम्हारा ख्याल रख सके। अगर वो इंसान अच्छा नहीं होना तो मैं उसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं और आंसुओं से भरी आंखों को लेकर के वो प्यारी सी स्माइल करता है। और फिर दूसरी तरफ वांग जी को दिखाया जाता है जो कि एक चेयर पे बैठा हुआ होता है और विंग के बारे में ही सोच रहा होता है। जो जो उनके बीच में अभी तक इतने अच्छे अच्छे से मोमेंट हुए हैं उन सबको याद कर रहा होता है और प्यारी सी स्माइल कर रहा होता है अंदर से जो कि उसके आ रही होती है। और वो यही सोच रहा होता है कि अब वो आगे क्या करेगा, कैसे विंग को जो है अपनी फीलिंग्स बताएगा और उसके बाद विंग जो है वो क्या करेगा, क्या वो उसे एक्सेप्ट कर लेगा या फिर उसे रिजेक्ट कर देगा।
क्या विंग और वांगजी एक दूसरे से अलग हो जाएंगे? और यही सब सोचते सोचते जो है वांगजी एक तरफ देखे जा रहा था। अब उसके रूम में जो है एक बंदा आता है जो कि आकर बोलता है, वांगजी क्या हुआ, कहाँ पर खोए हुए हो? तो वांगजी बोलता है, कहीं नहीं ब्रदर, आप, आप यहाँ कैसे आए? तो उसके ब्रदर लैंशी चैन बोलते हैं, ऐसे ही मैं तो बस तुमसे मिलने आ गया और तुम्हें thank you भी तो बोलना था रात में जो तुम वेंचिंग को ले आए। तो वांगची बोलता है, अरे नहीं ब्रदर, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो जो उसके ब्रदर हैं लैंशी चैन बोलते हैं, वांगची वैसे तुम इतनी गहरी सोच में कहाँ डूबे हुए थे, किसके बारे में सोच रहे थे? तो वांगची बोलते हैं, किसी के बारे में नहीं ब्रदर। तो लैंशी चैन बोलते हैं, वांगजी मुझसे कब तक छुपाओगे तुम? तो वांगजी बोलते हैं, क्या ब्रदर? तो शिचैन बोलते हैं, वांगची तुम किसी को पसंद करते हो है ना? तो वांगची बोलता है, वो ब्रदर आपको, आपको कैसे पता? तो शिचैन बोलते हैं, वांगची तुम्हारे फेस को देखकर ही लग रहा है कि तुम किसी को पसंद करते हो और अभी उसी के बारे में सोच रहे थे। तो वांगची बोलता है, हाँ ब्रदर। तो जो वांगजी है वो बोलता है, ब्रदर पर मैंने अभी तक उसे नहीं बताया है। तो शिचैन बोलते हैं, तो क्या हुआ, अभी जाकर बता दो। तो वांगजी जो है वो बोलता है, नहीं ब्रदर मैं उसे नहीं बता सकता। तो शिचैन जो होते हैं वो बोलते हैं, क्यों नहीं बता सकते, अगर तुम उसे नहीं बताओगे तो उसे पता भी नहीं चलेगा। तो जो वांगजी है वो बोलता है, ब्रदर हमारे बीच में सब कुछ हो गया है और अब मुझे उसे बताने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है। तो शिचैन बोलते हैं, क्या तुमने बिना अपनी फीलिंग्स बताए सब कुछ कर लिया? तो वांगजी बोलता है, हाँ ब्रदर। तो शिचैन बोलते हैं, वांगजी तुम तो बहुत ज़्यादा फास्ट हो। तो वो वांगजी जो है वो बोलता है, ब्रदर आप ये क्या बोल रहे हैं? तो शिचैन बोलता है, अच्छा कौन है वो? तो वांगजी बोलता है, ब्रदर वो एक लड़का है। तो शिचैन बोलते हैं, अच्छा तो वो लड़का है, कोई बात नहीं, लड़का हो या लड़की तुम्हें कोई पसंद तो आया, मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ, और अब जल्दी से जा कर के उसे अपनी फीलिंग्स बता दो, नहीं तो पता चला कहीं कुछ उसे कोई और ना ले जाए। तो वांगची बोलता है, ब्रदर आप ये मत बोलिए ना, मेरे दिल में चुभता है। तो उसके ब्रदर बोलते हैं, वांगची जो होता है अच्छे के लिए होता है, और अगर उसने तुम्हारे साथ इतना कुछ किया ही है तो ज़रूर वो भी तुम्हारे लिए फीलिंग्स रखता होगा, वरना वो ये सब क्यों करता। मुझे पूरा यकीन है, तुम उसे अपनी फीलिंग्स बता दो, ठीक है? तो वांगजी बोलता है, ब्रदर ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ। तो शिचैन बोलते हैं, कोशिश नहीं करनी है तुम्हें, तुम्हें उसको बताना है कि तुम उसे लाइक करते हो। तो वांगजी बोलता है, हाँ ब्रदर मैं उसे बता दूंगा, पर मुझे डर लगता है ब्रदर। तो उसके ब्रदर बोलते हैं, वांगजी पर एक ना एक दिन तो तुम्हें उसे बताना ही पड़ेगा ना। तो वांगजी बोलता है, हाँ ब्रदर मैं उसे ज़रूर बताऊंगा, जब भी मुझे टाइम मिलेगा मैं उसे ज़रूर बताऊंगा। तो ओके गाइस, आज के लिए इतना ही। आपको स्टोरी कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जितने लोग वीडियो को देखते हैं ना उतने लाइक नहीं करते, प्लीज़ लाइक कर दिया करो। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।